भी हो, ठीक है, मेडिकल हेल्प वगैरह लेनी चाहिए तो लीजिए, उसमें तो कोई कभी मैं डिनाई ही नहीं करूंगा, ठीक है। बट लेमैन लैंग्वेज में दो वर्ड्स में सॉल्यूशन है, that is, एक बच्चा कह रहा है सर डिप्रेशन हो रहा है, डिप्रेशन के स्पेलिंग गलत है यार, ठीक है, पहले स्पेलिंग ठीक कर, ठीक है। कोई ऐसा पर्सन नहीं है जो आज की डेट में डिप्रेशन में ना हो, कोई भी, ठीक है। हाँ, लेवल अलग अलग है, प्रॉब्लम्स अलग अलग हैं, ठीक है, क्या करें बताओ। सारी प्रॉब्लम्स का एक ही इलाज है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। आप किसी भी मौके से गुजर रहे हो, ठीक है, <clears throat> जो भी बड़े होते हैं घर में, चाहे आपके मॉम हो, डैड हो, भाई हो, बहन हो, कोई भी हो, हम टीचर हैं, हमें काउंट कर लीजिए, हम भी तो फैमिली मेंबर ही है, ठीक है। हम तो एटलीस्ट आपको अपना फैमिली मेंबर मानते हैं, आपका परसेप्शन क्या है वो पता नहीं, ठीक है। जो भी घर में बड़े होते हैं ना, इन्होंने सारे फेस दे रखे, देख रखे होते हैं, है ना। अच्छा टाइम, बुरा time, anxiety, depression, those days when you feel you are the king of the world and those days when you feel absolutely shit, ठीक है। तो उनसे कुछ सीखिए। I would say सारी चीजों का, है ना, सारी चीजों का ना, बहुत सारी बातें करेंगे तो फिर वो टाइम बचेगा नहीं, पढ़ाना है हमें, उस पर ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। और क्लास के शुरू में मुझे ज्ञान देना पसंद भी नहीं है, क्लास के एंड में देना पसंद है, बट मैं आपको एक, एक सिंपल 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 वर्ड्स में ना आपको एक सॉल्यूशन बताना चाहूंगा, ठीक है। That is दो वर्ड्स में उसका सॉल्यूशन। कुछ भी हो, डिप्रेशन हो, एंजाइटी हो, कुछ भी हो, ठीक है, मेडिकल हेल्प वगैरह लेनी चाहिए तो लीजिए, उसमें तो कोई कभी मैं डिनाई ही नहीं करूंगा, ठीक है। बट लेमैन लैंग्वेज में दो वर्ड्स में सॉल्यूशन है, that is get busy, ठीक है। अपने आप को इतना, और ये टफ है, it's tough, it's not easy, ठीक है। कहना आसान है, मेरे मुंह से शब्द निकलते हुए आसान लग रहे हैं, बट जब इनको अप्लाई करना पड़ेगा it's tough. I have been there, done that, तो आई सो I know that, ठीक है, कि आप अपने आप को इतना बिजी कर लीजिए कि जो भी थॉट है, चाहे वो एंजाइटी का है, डिप्रेशन का है, कोई पास्ट मेमोरी है, maybe are going through some rough phase, ठीक है, उसके लिए टाइम ही ना बचे, ठीक है। तो और ये मुश्किल है, मैं इसको नहीं कहूंगा, बातें करना आसान है, हम भी करके निकल सकते हैं, बट ये टफ है। I have been there, done that, so I know it's tough.